मैं जा रही हूँ आज मार्केट। ठंड बहुत है। अब देखिए पूरा का पूरा कोहरा है, फॉगी। अभी हम जा रहे हैं मेट्रो में।
Hello everyone, welcome to my new vlog. कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। तो दिल्ली की कड़कती हुई ठंड में और फॉग में आज सुबह मैं चल दी हूँ मार्केट के लिए। दिल्ली के कुछ ऐसे मार्केट जो कि काफ़ी फेमस हैं लेडीज़ कपड़ों के लिए तो स्पेशली बहुत ज़्यादा फेमस है कि वहाँ पे बहुत अच्छी शॉपिंग हो जाती है। तो मैंने सोचा चलिए आज एक राउंड वहीं का लगा लिया जाए और मैंने पकड़ी मेट्रो और पहुँच गई हूँ सीधे मार्केट। चलिए देखते हैं आगे आगे। तो सबसे पहले हम I N A metro station पर उतरे और वहाँ से बाहर आए। वहाँ से बाहर आने के पहले हम गए I N A market, जहाँ पर कि क्रिसमस का सारा सामान मिल रहा था जो काफ़ी रीज़नेबल रेट पर था। और मैंने भी डेकोरेशन का थोड़ा सा सामान वहाँ से लिया जो काफ़ी अच्छा था।
भैया ये केक आपके कितने दिन तक फ्रेश रह सकते हैं?
मैम ये फरवरी में एक्सपायरिंग होगा। फरवरी का एक्सपायरिंग
फरवरी में एक्सपायर है। कितने गए?
अट्ठारह फरवरी का एक्सपायरिंग है।
हाँ, कितने का?
नब्बे रुपये का।
वहाँ पे चीज़ें काफ़ी रीज़नेबल रेट पर थी। ये शूज़ वहाँ पे थ्री फिफ्टी के मिल रहे थे, काफ़ी अच्छे थे, क्वालिटी वाइज अच्छे थे। उसके बाद फिर पहले पेट पूजा, फिर कोई काम दूजा। वहाँ पे सांभर वड़ा खाने के बाद फिर हम वहाँ से आगे बढ़े क्योंकि भूख। I N A market से अपोजिट साइड जाके हम आ गए दिल्ली हॉट। दिल्ली हॉट का एंट्री टिकट है थर्टी रुपीज़ का। और अंदर दिल्ली हॉट वैसे एक बहुत ही हाई क्लास मार्केट है जहाँ पे बहुत ही हाई क्वालिटी के सारे सामान थे, बहुत अच्छे थे, लेकिन थोड़े एक्सपेंसिव थे। बट ना जैसे अलग-अलग स्टेट की चीज़ें डिफरेंट क्लासिकल बहुत अच्छे सामान थे। प्योर पश्मीनास के जो सोल थे वो वहाँ पे टू थाउजेंड उन्होंने प्राइस बताई थी, जो कि वेट में भी बहुत हल्के थे और बहुत अच्छे थे, तो वो उस हिसाब से कॉस्टली नहीं लग रहे थे। वहाँ की चीज़ें सब बहुत हाई क्वालिटी थी। जैसे ये ड्राई फ्रूट बॉक्स थे जो उन्होंने एटीन हंड्रेड के बताए थे, जो प्योर वुड के थे और बहुत ही क्लासी थे देखने में ना, बहुत अच्छे लग रहे थे। बहुत सी चीज़ें वहाँ पे इतनी यूनिक थी कि देख के बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। जो वहाँ पे कपड़े मिल रहे थे कश्मीरी थे, कुछ राजस्थानी भी थे, बहुत अच्छे कपड़े थे और मतलब देखने में भी अच्छे थे और उन रेट वैसे थोड़े एक्सपेंसिव थे लेकिन फिर भी अच्छे लग रहे थे, उस हिसाब से ना ज़्यादा कॉस्टली लग नहीं रहे थे।
जैसे कांच की ये छोटी छोटी सी चीज़ें ना, वहीं पे एक कारीगर बैठ के इनको हाथ के हाथ बना के दे रहा था। आप उन्हें अपना डिज़ाइन देते और वो इन्हें तुरंत बना के दे रहे थे। बहुत वहाँ पे क्रॉकरी भी बहुत अच्छी थी, यूनिक थी और बहुत ही सुंदर क्रॉकरी थी। अगर आप लोगों को कुछ यूनिक, कुछ क्लासी चीज़ें लेनी हो अपने घर के लिए तो हम दिल्ली हॉट से यहाँ से शॉपिंग की जा सकती है। वहाँ पे ब्रास के सामान भी बहुत अच्छे थे, बहुत हैवी वाले ब्रास के चीज़ें थी, थोड़ी कॉस्टली थी लेकिन बहुत अच्छी, यूनिक और बहुत फाइन आर्ट से बनी हुई चीज़ें थी। तो दिल्ली हॉट कुल मिला के बहुत अच्छा मार्केट है, अगर वहाँ से यूनिक चीज़ें आपको लेनी हो तो। वहीं पे बीच में कुछ कलाकार वहाँ पे वे राजस्थानी डांस कर रहे थे और उनके साथ जो उनके गायक थे वो भी बहुत खूबसूरत उनका म्यूज़िक था बजाने का भी और उनके जो गाने का स्टाइल था वो भी बहुत क्लासी था और बहुत अच्छा था। और ये प्रोग्राम देख के ना बहुत ही अच्छा लगा, एकदम ना ट्रेडिशनल डांस था और बहुत खूबसूरती से वो उसे कर रही थी। ब्रास के सामान वाकई में बहुत खूबसूरत थे, बहुत बड़ी बड़ी वहाँ पे आर्टिकल्स थे ब्रास के और छोटे भी थे वहाँ पे, लेकिन सारे सामान इतने फाइन आर्ट, इतनी खूबसूरती से बने हुए थे। अगर आप चाहें तो इन्हें ले भी सकते हैं अपने घर के लिए, बहुत अच्छे थे। ये छोटा सा कछुआ उन्होंने 500 का बताया, वैसे इसमें वेट बहुत ज़्यादा था, साइज में ये छोटा। वहाँ से हम थोड़ा आगे बढ़े तो वहाँ पे कुछ साउथ के कलाकार थे जो अपनी कला का प्रदर्शन कर रहे थे। वो उन्होंने बहुत ही सुंदर तो ड्रेस ना वेयर किया हुआ था, बहुत उनका गेटअप खूबसूरत भी था, वो डांस बहुत अच्छे से कर रहे थे और इतना अच्छे से उन्होंने पूरा प्ले किया ना कि हम लोग उन्हें देखे बिना आगे बढ़ ही नहीं सके। इतना खूबसूरत उन्होंने जो प्ले किया वहाँ पे, बहुत प्यारा लग रहा था। ये उन्होंने बांस से बनाई हुई बास्केट थी जो बहुत ही फाइन बनाई हुई थी। इन पे जो कलर किए हुए थे, पेंट किए हुए थे, ये भी बहुत अच्छे किए हुए थे। बहुत सुंदर ये बांस का सामान था सारा ही। और ये जो नक्काशी किया हुआ सामान था ये भी बहुत सुंदर था, सजाने के लिए डेकोरेटिव पीस बहुत अच्छे थे। लोहे के सामान भी वहाँ पे मिल रहे थे, कढ़ाई वगैरह अगर आपको लेनी हो तो बहुत अच्छी थी, हैवी कढ़ाई थी जो वहाँ पे लोहे की मिल रही थी। और बाकी सामान भी, कपड़े वगैरह तो सब थे। वुड के ऊपर नक्काशी किया हुआ ये फर्नीचर तो वाकई में कमाल का था, बहुत खूबसूरत था, यूनिक था एकदम। ये जो बर्ड्स के पेयर थे ये इन्होंने वेस्ट पेपर से बनाए हुए थे, पेपर को भिगो के क्ले में और ये उससे बनाए हुए थे। ये देखने में तो बहुत खूबसूरत थी, बहुत ही प्यारी थी, लेकिन इनकी कॉस्ट थोड़ी बहुत ही ज़्यादा थी। इन्होंने ये 500 का एक पेयर था जो कि वॉशेबल भी नहीं था, अगर इन पे डस्ट जम जाए तो फिर ये खराब। वुड से बने ये सामान भी बहुत खूबसूरत थे, एकदम नेचुरल लग रहे थे ये पैरट भी देखने में। दिल्ली हॉट के बाहर जो सामान बेचते हैं वो लोग इतनी ज़्यादा बार्गेनिंग करते हैं, 350 का ये विंड चाइम बोल के वो मुझे 100 में देने के लिए तैयार हो गए इसे।
दिल्ली हाट से आगे आकर हम ऑटो से हम लोग आ गए हैं sarojini nagar market में। sarojini nagar market में हमेशा रश रहता है। यहाँ पे गर्ल्स का और लेडीज़ का सामान ज़्यादा मिलता है और रश बहुत ज़्यादा था उस दिन भी जब हम गए। यहाँ पे जो रोड के बाहर स्टॉल लगाए जाते हैं वो, वो बहुत ही सस्ते थे वहाँ पे सामान, जैसे कि 200 में आपको स्वेटर मिल रहा है या फिर 200 में लोअर थे और 200 में वहाँ पे स्कर्ट्स भी मिल रही थी। तो सामान तो वहाँ पे जो वो ऊपर लिख के रखते हैं उसी रेट पे देते हैं, वहाँ पे कोई बार्गेनिंग नहीं कर सकते। स्कर्ट 200 की थी जो कि अच्छी थी और इनमें डिफरेंट तरह के कपड़े थे, कॉटन था, सिंथेटिक था। वहाँ पे आप जो भी कपड़ा लें उसको निकाल के अच्छे से चारों तरफ देख के उसका एक तरह से एक्सरे कर लें और तब वो कपड़ा लें। इस कड़कती ठंड में आइसक्रीम खाने का अपना एक अलग ही मज़ा है। तो सब लोग वहाँ पे आइसक्रीम खा रहे तो हम लोग भी रुक नहीं पाए और हम लोगों ने भी आइसक्रीम खाई इतनी ठंड में। शूज़ जो वहाँ पे मिल रहे थे वो काफ़ी अच्छे थे, उनकी क्वालिटी अच्छी थी और रेट भी सही थे। जैसे ये वाले शूज़ है ये 350 में वहाँ पे मिल रहे थे, जो देखने में भी खूबसूरत थे और क्वालिटी भी। तो ये थी sarojini nagar market. यहाँ से मैंने भी कुछ शॉपिंग की है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में दिखा दूंगी कि मैंने यहाँ से क्या-क्या शॉपिंग की है। sarojini nagar market से शॉपिंग करने के बाद हम लोग फिर मेट्रो से वापस राजीव चौक आए और वहाँ से बाहर आ गए हम कनाट प्लेस पे। कनाट प्लेस पे वहाँ पे ना ये एक ड्रामा हमेशा चलता रहता है। ये अवेयरनेस के लिए ये लोग करते हैं कि हमें पॉलीथीन यूज़ नहीं करनी चाहिए, उसके लिए ये सब कर रहे थे। वहाँ पे काफ़ी लोग इन्हें देख भी रहे थे और बहुत अच्छे से ये प्ले कर रहे थे। कनाट प्लेस पे जो स्ट्रीट मार्केट है, रोड साइड जो लोग बैठे रहते हैं वो लोग भी काफ़ी सस्ती चीज़ें दे देते हैं और बहुत ही मतलब काफ़ी लोग उनसे ले भी रहे थे। काफ़ी रश था उनके पास भी सामान लेने वालों का। तो वो कपड़े, गॉगल्स और बुक्स वगैरह भी वहाँ पे फुटपाथ पे मिल रही थी। लेकिन अभी विंटर का सीज़न है तो वहाँ पे जो है कोट, स्वेटर और गर्म कपड़े बहुत स्ट्रीट मार्केट में मिल रहे थे। फिर हम आ गए जनपथ मार्केट में। जनपथ मार्केट एक वहाँ पे भी लेडीज़ के ही सामान ज़्यादा थे, बहुत ज़्यादा वहाँ पे रश था उस टाइम पे। लेकिन एक चीज़ मैंने देखी कि वहाँ पे बार्गेनिंग बहुत ज़्यादा होती है। वहाँ पे 600 के अगर कोई वो रेट बताते हैं किसी चीज़ के और आप उसे 200 कह के चल देते हैं कि नहीं हमें नहीं लेना है, तो वो खुद आके उसे 200 में आपको दे जाएंगे। मेरे साथ भी उन्होंने ऐसे ही किया। ए, एक ड्रेस उन्होंने मुझे 600 की बताई और मैंने कहा नहीं मुझे नहीं लेनी है, तो वो मेरे पीछे ही पड़ गए और पीछे पीछे आते रहे। तो फिर मैंने कहा नहीं मैं तो इसे 250 में लूँगी, तो उन्होंने वो मुझे 250 में ही दे दी। तो इस तरह वहाँ पे जब भी अगर आप कभी जाएं तो वहाँ पे बार्गेनिंग बहुत ज़्यादा होती है, रेट बहुत ज़्यादा बोलते हैं, लेकिन उससे वो एक तिहाई रेट पे वो चीज़ आपको दे देते हैं।
तभी वहाँ पे आ गए कमेटी वाले और जो शॉपकीपर थे उन्होंने जो आगे अपने स्टॉल लगा के अपने कपड़े लगाए हुए थे, उन्होंने दस मिनट के अंदर सारे कपड़े हटा के उन्होंने पूरी आगे की जो उनकी रोड थी ना पूरी खाली कर दी और सब अंदर ले गए। और इस तरह ये हमारा मार्केटिंग का दिन हो गया है पूरा। और अब शाम भी हो गई थी, ठंड बहुत बढ़ गई थी और हम लोग चल दिए हैं घर की तरफ वापस। अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।